Hi, let's talk about adverbs. इसी ट्यूटोरियल के पार्ट वन में हम एडवर्ब की डेफिनेशन, ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, इसकी क्या पोजीशन है और हाउ टू फॉर्म इट, ये तमाम चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। और उस वीडियो की लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इंक्लूडेड होगी, अगर आप चाहें तो वहाँ से आप वो वीडियो सुन सकते हैं ताकि आपको अर्ली इंफॉर्मेशन हो जाए। Let's talk about what is adverb briefly. Adverb एक ऐसा वर्ड होता है जो कि किसी एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब और ग्रुप ऑफ वर्ड्स को मॉडिफाई करता है या उनको एम्फेसाइज करता है एम्फेटिक वे में। यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स देख सकते हैं। इस ट्यूटोरियल का मकसद जो है वो पार्ट वन में जिस तरीके से हमने तमाम के तमाम रूल्स बयान किए थे उन तमाम रूल्स को हम अप्लाई करेंगे और एडजेक्टिव से एडवर्ब बनाएंगे। Here are adjectives and we are going to make a few adverb from them. क्योंकि हमारा फोकस जो है वो है Adverb of Manner, तो easily you can understand why we are calling these adverbs adverb of manner. Adjectives हैं glad means happy, adverb gladly, happily, कोई चीज खुशी से करना। क्लेवर चालाक, क्लेवरली चालाकी से। पुअर गरीब, पुअरली गुर्बत, गुर्बत से या गरीबाना। पीसफुल एक पुरसुकून, पीसफुली अमन के साथ। क्विक तेज, क्विकली तेजी से। आप कोई काम तेजी से करेंगे या आप किसी के साथ रहेंगे पीसफुली या आप कोई काम, कोई आइडिया पुअरली प्रेजेंट, इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि एडवर्ब जो है वो वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है। चीप सस्ता, चीपली सस्ते तरीके से। इजी आसान एडजेक्टिव, इजीली आसानी से। पेशेंट यानी आराम से, सब्र से। पेशेंट का मतलब होता है सब्र, सब्र से। और एडवर्ब पेशेंटली सब्र के साथ। रियल सच, रियली सच्चाई के साथ। प्रॉपर सही, प्रॉपरली सही तरीके से। हंग्री भूखा, हंग्रीली भूखे तरीके से। लेजी सुस्त, लेजीली सुस्ताना, बहुत ही अजीब तरीके से। नॉइज, नॉइजी, शोर करने वाला, नॉइजली। आप इन एडवर्ब्स को देखते जा रहे हैं कि एडजेक्टिव कहाँ एंड कर रहा है और उसे जब हम एडवर्ब बना रहे हैं तो हम उसमें कौन सी एडिशंस कर रहे हैं। आखिरी वर्ड है जेंटल, यानी नरम, आराम, जेंटली आराम से। नेक्स्ट इज एंग्री, एडजेक्टिव है। क्योंकि ये एडजेक्टिव वाई पर एंड कर रहा है तो हमने जब रूल्स डिस्कस किए थे तो हमने कहा था कि अगर हम कोई एडजेक्टिव वाई पर एंड करे तो उसका वाई रिमूव करके I L Y लगा दें उसमें। उसकी एग्जांपल आपके सामने है कि angry angrily, heavy heavily, true truly. अगर कोई भी एडजेक्टिव ई पर एंड करे तो हम उस ई को हटा के एल वाई लगा देते हैं तो उससे हो जाएगा ट्रूली। अगला है सिंपल। आप सिंपली देखें उसमें ई नहीं है, हमने ऐड किया है एल वाई। नेक्स्ट वन है ग्रेटफुल, ग्रेटफुली। अगला है पॉसिबल। अगर एल ई पर एंड करे तो आप ई हटाकर एल वाई लगा दें उसमें। पॉसिबल, पॉसिबली। आइडल, सुस्त, एल ई पर एंड कर रहा है, आपने ई हटा दिया, एल वाई लगा दिया, आइडली, सुस्त यानी निकम्मे तरीके से। आइडल कहते हैं किसी निकम्मी चीज को और आइडली निकम्मा माना तरीके से और भौंडेपन से। होपफुल, इसका एडवर्ब है hopefully, thankful thankfully, careful carefully. Third part of this tutorial again will be based on some more blanks जो कि क्लास एट से ही ली गई हैं, and hopefully this series of uh, adverb will help you a lot and make you very clear in your understanding of adverbs. Thank you.